जरूरी नहीं कि तुमारे हर मेसिज का तुरंथ जवाब आए जरूरी नहीं कि तुम्हें वीडियो कॉल करने के लिए वो 4G कनेक्शन लदवाए जरूरी नहीं कि तुमारी हर फोटो पर उसका लाइक और कॉमेंट पी आए जरूरी नहीं कि गुड मॉनिंग के बाद रात को गुड नाइट का मेसेज भी आए क्योंकि जरूरी नहीं कि जैसे तुम प्यार करते हो तुमारा प्रेमी ठीट बैसे ही प्यार किया दूर हैं बहुत मजबूर भी तुझे याद भी करते हैं तेरी बात भी बिन तेरे जीना मुश्किल सा लगता है अब तो तेरी यादों में ही वक्त गुजरता है चले आना किसी बहाने से यहाँ सब कुछ है मगर फिर भी बिन तेरे सब कुछ अधूरा सा लगता है किसी के साथ बुरा करके भी आपको बुरा नहीं लग रहा है तो समझ जाना कि आप बहुत ही बुरे इंसान हो एक दिन तुम्हारे ही करम तुमसे मिलने आएंगे बस उस दिन हैरान मत होना क्योंकि जैसा करोगे वैसा ही भरोगे यार मैं तुमसे नाराज तो बहुत हूँ पर कभी नफरत नहीं कर पाई और ऐसा नहीं है कि मैं तुम्हें अब जिन्दगी में वापस चाहती हूँ या कुछ और लेकिन कभी जिन्दगी मौका देना कि वापस जिन्दगी में जाके कुछ मिटा सकूँ तो शायर तुम्हें एक लौते ऐसे चीज़ हो जिसे मैं मिटाना भी नहीं चाती। मैं प्यार करता हूँ तो तूट के करता हूँ और उम्मीद करूँगा कि जो मेरे साथ हो वो भी दिल से करें। रिष्टों को फन के लिए इस्तिमाल कर रहें। साथ देने के नाम पे मुकर रहें। पहले खुदी पास आके आदत लगाना अगला अटैच हो जाए तू विछड रहें। दुख होता है देखकर। प्यार का मतलब कैसे बदल दिया है। सारी दुनिया भी खिलाफ हो मुझे फरक नहीं पड़ता। तू अगर साथ है मैं किसी चीज से नहीं डरता। तेरे सहारे लड लूँगा यार मैं हर मुसीबत से। बस तू साथ मत छोड़ना। फिर तो ये जग रूट जाए मुझे फरक नहीं पड़ता। मैंने परका है अपनी बदनसीबी को। मैं जैसा ही एक बार अपना कह देता हूँ। मेरा कभी नहीं रहता। मुझे आज भी तुम्हारी फिक्र है। तुम्हे आज भी ये नहीं पता। ये कैसा रिष्टा है जो तुम्हारे लिए शुरू होकर खतम भी हो चुका है। पर पता नहीं क्यों मेरे लिए कहीं न कहीं आज भी ये जिंदा है। अकसर मुझे तुम्हारा खैना आता है। और अक्सर मुझे ये सवाल सताता है कि कुछ खुबसूरत कहानियों का अंजाम इतना बुरा क्यों होता है